लोगसबा चुनाव से पहले दिल्ली में कॉंग्रस पार्टी को एक बड़ा जटका लगा है पार्टी के वरिष्ट नेता और पूर मंत्री राज़कुमार चोहान ने पार्टी से स्तीफा दे दिया उन्होंने कहा कि जिस तरीकी से टिकट वित्रन हुआ उससे वो बेहद आहत हैं इसके अलावा जब उन्होंने प्रोदेश परवारी से अपनी परिश्वानी जाहिर की तो उनके साथ गलत ब्यवहार किया गया राज़दानी दिल्ली में कॉंग्रेस पार्टी में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा ताजा मामला दिल्ली की उत्तर फश्चिमी लोकसवा सीट से जुड़ा है दरसल कॉंग्रेस पार्टी के वरिश नीटा और पूर मंत्री राज़कुमार चोहान इस सीट से प्रवल दाविदार थे लेकिन उदित राज को टिकट मिलने के बाद से ही उनकी नाराजगी किसी सची भी नहीं हली में प्रदेश परभारी दिपक बावरिया के साथ भी एक बैठक में भी उनकी काफी बहस इस मुद्दे को लेकर हो चुकी है जिसके बाद उनके उपर अनुशास नात्मक कमीटी बिठाई गई और उनके उपर कारिवाई के लिए आला कमान को रिपोर्ट भीजी गई बुद्वार को या जानकारी सामनी आए कि राजकुमार चोहान ने अपने पस्तित्व की पेश्वश की है यह खबर जैसे ही सामनी आई राजकुमार चोहान ने अपना एक वीडियो संदेश भी जारी किया जिसमें उन्होंने टिकट वितरन को लेकर दुख जाईर किया इक मिटिंग आधर निया दीपक बावरिया जी ने अपने ऑफिस में पुलाई और नौर्थ वेस्ट एरिया के 20-25 जो सीनियर कारे करता था कॉंग्रेस के वो लोग महां मौजूद थे हम जब अपनी बात रख रहे थे तो बावरिया जी ने मुझे अपनी बात रखने का बार बार कह रहे थे बाहर जाओ गयट आओ तो उस पे लेकर मैंने आज अपना इस्तीफा आजनी ये लवली जी को जो अमारे प्रदेश अधक्र इनको भीज दिया और मैं रिजाइन कर गया राजकुमार चौहान ने कहा कि वो और उनके परिवार कॉंग्रेस पार्टी का निश्टावान कारी करता रहे हैं उन्होंने कहा कि वो कभी ऐसा कोई कदम नहीं उठाएंगे जिससे पार्टी को नुकसान पहुंचे लेकिन उन्होंने टिकट वितरन को लेकर भी कई गंभीर आरोप नित्योत्य के उपर लगाएं उन्होंने कहा कि अगर पार्टी चाहेगी तो वो इस्तीफा देने के लिए भी तयार है फिलाल उन्होंने अपने द्वारा लिखे गए एक पत्र को पार्टी के प्रदेश अद्यक्ष अर्वंदर सिंग लवली के पास भीज दिया है एक ऐसा कैंडिडेट इन्होंने दिया जिस कैंडिडेट के आरोप है स्ट्रिंग ओपरेशन का जिस कंडिडेट के उपर आरोप है ब्राह्मनों को गाली देने का जिस कंडिडेट के उपर आरोप है जाटों के अगेंस्ट पी आईल डालने का और जब मीटू का एक इशू कुछ साल पहले चला था तो इनके इस्टेटमेंट आई थी कि लड़कियां ऐसे किसी पर भी में पैसा लेके उसके उपर वापस कर दिया जाता है तो इस तरह का आदमी और जहां जाता है वहां पैसे लेने के लावा कोई बात ने करता इस आदमी को कॉंग्रिस का टिगर तो जरूर मिला लेकिन इसको इलेक्शन ने लड़ना इसको सिरफ सिरफ पार्टी से और लोगो के तहट काम किया उन्होंने कहा कि जिस तरीके से प्रदेश प्रभारी के साथ वी बैटक में उनके साथ अबद्र विवहार किया गया उसे वह बेहत आहत पुए राजकुमार शोहन ने अपने पत्र में उधित राज के मुईद्वार बनाये जाने पर भी सवाल खड़े किय हैं पड़ने शर्मा टोटल न्यूज दिल्ली